नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 9, और आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में, जिसमें हम बात करेंगे सोशल साइंस के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। और आज हम जो विषय लेकर आए हैं, जो टॉपिक लेकर आए हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। आज हम बात करेंगे Constitutional Design की। और जब भी हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं या इससे जुड़ी कोई भी बात करते हैं तो हम सभी को पता है कि किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए संविधान बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, बहुत महत्वपूर्ण होता है। ये एक ऐसा दस्तावेज है जो हमें हमारी आज़ादी की याद दिलाता है। तो इसके बारे में और ज़्यादा बातें बताएंगी हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए उनसे परिचय लेते हैं। और आप हैं मिस अशोषिका भदौरिया। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you. नमस्कार सभी को।
और मैम के बारे में हम आप सभी को बता दें डियर लर्नर्स एंड व्यूअर्स कि मैम लेक्चरर हैं पॉलिटिकल साइंस के सर्वोदय कन्या विद्यालय मयूर विहार फेज 1 स्कूल दिल्ली से। और आप सभी के मन में अगर कोई भी प्रश्न आ रहा हो, कॉन्स्टिट्यूशन से जुड़ा कोई भी प्रश्न है या कुछ ज़्यादा जानना चाहते हैं, तो आप अपनी सभी क्वेरीज का सोल्यूशन ले सकते हैं मैम से फ़ोन कॉल के माध्यम से। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine. Either you can drop a mail as well. हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class ninth at the rate C I T dot N I C dot I N. So we are waiting for your participation, क्योंकि हम ये सत्र आपके लिए लेकर आए हैं। तो अपनी सभी बातों से, प्रश्नों से आप हमारे विशेषज्ञ को ज़रूर आप अवगत कराएं। तो हम सीधे मैम के पास चलते हैं। मैम, क्योंकि Constitutional Design अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, नाइन्थ स्टैंडर्ड की हम बात कर रहे हैं, तो पहले भी बच्चे जो हैं इसे एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ चुके हैं, तो क्यों ना मैम एक छोटे से रिकैप के साथ शुरुआत की जाए आज के सत्र की।
जी बिल्कुल। जी रेणु, बिल्कुल Renu, that's a good idea. Class eighth में भी बच्चों को संविधान से परिचित होते हैं बच्चे, तो बच्चों में एक बार रिकॉल कराना चाहूँगी। कॉन्स्टिट्यूशन की परिभाषा से अब आप लोग एट्थ में अवगत हुए थे। तो constitution is a body of laws according to which a country is governed. संविधान ना केवल व्यक्तियों के बीच में संबंध कैसा होगा, सरकार और जनता के मध्य कैसे संबंध होगा, इसको भी डिफाइन करता है। हमारे संविधान में सरकार के जो तीनों अंग होते हैं, कार्यपालिका, विधायिका तथा न्यायपालिका, उसके संदर्भ में भी बहुत डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन, उनके फंक्शंस, उनके पावर्स, इन सब का भी डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है।
हम्म
तो संविधान एक ऐसा रिटन दस्तावेज है जो पॉलिटिकल सिस्टम के नेचर को डिफाइन करता है।
जी, तो ये तो हुआ एक हल्का सा रिकैप बच्चों आप सभी के लिए। और मुझे पूरी उम्मीद है मैम कि इस बात के साथ उनको काफ़ी कुछ चीज़ याद आ गई होगी। अगर नहीं भी याद आई है तो आप अपनी सभी क्वेरीज मैम तक ज़रूर पहुंचाएं। और मैम हम अब आगे इस सत्र की ओर बढ़ें और जाने की क्या उद्देश्य है, क्या क्यों पढ़ रहे हैं हम ये टॉपिक मैम।
बिल्कुल, तो इस सत्र में हम लोग फोकस करेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर, जैसे why do we need a constitution, And how are the constitution of a country drawn up, who designs them and in what way, what are the values that shape the constitution in democratic states, and once the constitution is accepted, can we make changes later on as required by the changing conditions.
Right.
तो हम इन सब के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे।
ठीक।
तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि भाई संविधान की आवश्यकता क्यों है, why do we need a constitution.
हम्म।
जैसे कि बताया, constitution is the supreme law that determines a relationship among people living in a territory. मतलब जो भी नागरिकों के मध्य संबंध होंगे ये उसको डिफाइन करता है। साथ ही साथ में नागरिक और सरकार के बीच में कैसे संबंध होंगे ये उस पर भी प्रकाश डालता है। फॉर इंस्टेंस, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है तो वहां पे हर पांच साल में चुनाव होंगे, जनता को अपनी ओपिनियन एक्सप्रेस करना, अपनी चॉइस एक्सप्रेस करने का मौका दिया जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ये सब संविधान से समझ में आता है।
हम्म।
फिर it generates a degree of trust and coordination necessary for different kind of people to live together.
hmm.
तो आपको पता है India is a beautiful example of unity in diversity.
हम्म। Right.
Kashmir से कन्याकुमारी तक, अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक भारत एक है। पर इतनी डाइवर्सिटी से भरा हुआ देश जहाँ पे लोगों की संस्कृतियां भिन्न भिन्न होती हैं, इनके मध्य एक मिनिमम लेवल ऑफ कोऑर्डिनेशन स्थापित करने का कार्य किसी भी देश का संविधान करता है।
हम्म।
साथ ही साथ में वो ये भी स्पष्ट करता है कि इस देश की सरकार का सेटअप कैसा होगा, चुनाव की प्रक्रिया किस प्रकार होगी, वो सरकार जो चुनी जाएगी वो कितने साल रूल करेगी, और ऐसे ही काफ़ी डिटेल में ये सारी चीज़ें संविधान में देखने को मिल जाती हैं।
हम्म। जी।
सिर्फ यही नहीं, जो सरकार बहुमत प्राप्त करके सत्ता में आती है वो सरकार बहुत पावरफुल होती है।
हम्म। हम्म हम्म। राइट।
तो जनतांत्रिक सरकार के ऊपर भी क्या लिमिटेशंस इंपोज की जाती हैं वो भी संविधान में स्पष्ट किया जाता है।
हम्म।
जैसे भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन है, तो मौलिक अधिकार क्या है?
हम्म।
मौलिक अधिकार सरकार की उस शक्ति को सीमित करते हैं जहां बोला जाता है कि सरकार ऐसा कोई भी कानून नहीं बनाएगी जो व्यक्ति के मौलिक अधिकारों को छीने या एब्रोगेट करे।
हम्म।
तो वो डिफाइन करता है कि limitations on the power of the government.
हम्म। हम्म।
साथ ही साथ में आपको पता है संविधान का सबसे प्रथम पृष्ठ जिसको हम प्रियम्बल बुलाते हैं या प्रस्तावना बुलाते हैं, it defines the aspirations of the people towards creating a good society.
जी। हम्म। hmm. Right.
अब अगर मैं कहूं कि all countries that have constitution they are not necessarily democratic, तो जिनके पास रिटन संविधान है आवश्यक नहीं है कि वो जनतांत्रिक हो।
ओके। हम्म। हम्म।
चीन है आपके सामने एग्जाम्पल, पाकिस्तान है आपके सामने एग्जाम्पल, जिसमें कभी प्रजातंत्र होता है और कभी-कभी सैन्य शासन होता है।
हम्म। हम्म।
But all the countries that are democratic will have constitutions. अब जैसे देखा जाए कि after the war of independence against Great Britain, America ने भी खुद का संविधान बनाया और फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बाद फ्रांसीसियों ने भी अपने लिए संविधान बनाया।
जी। जी।
तो तब से एक प्रैक्टिस सी चल पड़ी, एक ट्रेंड सा चल पड़ा कि अगर डेमोक्रेटिक सेटअप है तो एक रिटन संविधान भी होना चाहिए जो जनता के एस्पिरेशन को व्यक्त करे।
हम्म। होना चाहिए। हम्म, जी। तो ये तो बात हुई मैम कि क्यों ज़रूरी है, और जैसे आपने बताया कि हर कंट्री के पास, इसके पास कॉन्स्टिट्यूशन हो, लिखित संविधान हो, ज़रूरी नहीं है कि वो डेमोक्रेटिक कंट्री हो, लेकिन जो डेमोक्रेटिक कंट्री है, लोकतांत्रिक देश है, उसके पास कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान ज़रूर होगा ही होगा। तो मैम यहाँ पर हम जब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की, तो इससे जुड़ी कई ऐसे आंदोलन हैं या मूवमेंट्स हैं जो पूरी दुनिया में हुए हैं, जिसकी वजह से ना केवल उस देश में बल्कि अन्य देशों में भी जागरूकता आई है और काफ़ी चीज़ें उनसे भी सीखी गई हैं।
जी।
तो मैम ऐसे ही हम अगर अफ्रीका, साउथ अफ्रीका की बात करें तो उसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे मैम।
जी, जी, जी। जी रेणु, आपने बहुत ही अच्छा उदाहरण उठाया और हमें हमारी एनसीईआरटी बुक में भी साउथ अफ्रीकन संविधान की किस तरीके से संरचना हुई, क्या उनकी हिस्ट्री रही, उसके बारे में बहुत ही डिटेल्ड रूप से डिस्क्राइब किया गया है।
हम्म।
तो आप अवगत होंगे, साउथ अफ्रीका में एक रंग भेद की नीति कार्य करती थी जिसको हम अपार्थाइड बुलाते हैं।
जी। हम्म।
It was a structure of racial segregation imposed on South Africa by white Europeans for discrimination against indigenous people. And since 1950, the blacks, colored and Indians fought against the apartheid system.
हम्म।
तो मैं बताना चाहूँगी, जो साउथ अफ्रीका है वहाँ पे तीन चौथाई मेजॉरिटी ब्लैक्स की है, पर सिर्फ ब्लैक्स ही नहीं रहते, वहाँ पे इंडियंस भी रहते थे, वहाँ पे मिक्स्ड रेस भी रहती थी।
राइट।
और जो जो वाइट यूरोपियंस थे उनकी ये जो रंग भेद की नीति थी ये उन सबको डिस्क्रिमिनेट करती थी उनके स्किन कलर पे।
हम्म।
आप देख लीजिए, अपने ही देश में रहकर उनको इतना बहिष्कृत किया जाता था, उनके संग इतना भेदभाव किया जाता था कि उनके रेजिडेंस अलग हुआ करते थे, उनके स्कूल्स, उनके हॉस्पिटल्स, क्लब्स, ये सब ब्लैक्स और वाइट्स के लिए अलग होते थे।
जी।
और मान लीजिए अगर वर्किंग प्लेस में ब्लैक्स एंड वाइट साथ में काम कर रहे हैं तो वो भी परमिट होना आवश्यक था।
ओके।
तो एक पॉलिसी ऑफ सेग्रीगेशन सिस्टमैटिक तरीके से फॉलो की जा रही थी, उनको वोटिंग अधिकार नहीं थे।
हम्म, हम्म।
तो इन लोगों के मन में बहुत ही ज़्यादा, उनके प्रति बहुत ही रोष था कि अपने ही देश में रह के हम अपने ही अधिकारों से वंचित हैं।
हम्म।
तो बहुत कई तरीके के स्ट्रगल्स चलते रहे। फिर अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, ये एक ऐसा राजनीतिक दल था, या ये कहें ये एक ऐसा छाता संगठन था जिसने इतना कॉम्प्रिहेंसिव था कि कई राजनीतिक दल इसका हिस्सा बन गए और एकजुट होकर मिलकर एक बड़े ही लंबे संघर्ष के बाद इन लोगों ने अपार्थाइड की पॉलिसी से अपने आप को मुक्त कर पाए।
हम्म। हम्म।
और नेल्सन मंडेला के नाम से तो आप वाकिफ होंगे, रिनाउंड पर्सनालिटी है जिन्होंने 28 साल अपने जीवन के जेल में काटे और जब जब ये पॉलिसी ख़त्म हुई तो वहाँ के वो प्रेसिडेंट भी बने।
जी, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो 26 अप्रैल 1994 को the apartheid administration came to an end and laying the ground work for the foundation of a multi racial administration. अब जो एडमिनिस्ट्रेशन साउथ, जो संविधान साउथ अफ्रीका के बनकर तैयार हुआ वो खास कैसे था?
हम्म। हम्म।
जो नया संविधान बना उसमें वाइट्स और ब्लैक्स के बीच में एक सहमति हुई कि अगर उस समय ब्लैक्स मेजॉरिटी में थे पर उनके पास अधिकार नहीं थे।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
अब अब अपार्थाइड जब खत्म हो गया तो ब्लैक्स फिर से मेजॉरिटी में है, सरकार इस बार ब्लैक्स की ही बनेगी, पर एक सर्वसहमति डेवलप हुई कि ये मेजॉरिटी एब्सोल्यूट नहीं होगी, इसके ऊपर लिमिटेशंस इंपोज की जाएगी।
हम्म। ओके। ऑलराइट।
इसके पीछे रीजन क्या था कि सभी को अधिकार मिले, सभी को स्वतंत्रताएं मिले, सभी एक एक गर्व से एक गरिमामय जीवन जी सके।
हम्म।
तो ये अफ्रीकन जो संविधान बना ये कुछ ऐसा था जिसने सभी के अधिकारों के बारे में बात की।
हम्म। जी, यानी कि किसी दूसरे रेस के, कास्ट और क्रीड के अधिकारों का हनन नहीं किया गया।
जी बिल्कुल, एब्सोल्यूट। जो ब्लैक्स ने, जो वाइट्स ने ब्लैक्स के खिलाफ किया वो ब्लैक्स ने सत्ता में आने के बाद वाइट्स के लिए बिल्कुल नहीं किया।
ओके। हम्म। हम्म हम्म। जी, तो इसलिए उनका कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक मिसाल बना। और मैम अगर हम अपने भारतीय संविधान की बात करें तो अब हम उससे बारे में ये जानना चाहेंगे कि किस तरह से बना वो, क्या कुछ इसमें ऐसी विशेष चीज़ें हैं जो हमारे सभी बच्चों को जानना ज़रूरी है मैम।
जी।
जी
जी जी बिल्कुल। तो भारतीय संविधान की रूपरेखा तो आज़ादी से पहले बहुत पहले से चल चुकी थी। आपको पता है हम सब स्वतंत्रता अर्जित करने के लिए आंदोलन चल रहा था देश में।
हम्म। जी।
तो 1928 में एक मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट आई जिन्होंने एक काइंड ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार किया।
हम्म।
उसके बाद 1931 में the resolution at the Karachi session of the Indian National Congress, उन्होंने भी how independent India's constitution should look like उसका एक ड्राफ्ट रिजोल्यूशन तैयार किया। फिर आपको पता ही होगा कि संविधान बनाने के लिए एक संविधान सभा का गठन किया गया।
हम्म।
तो संविधान, भारतीय संविधान बनाने के लिए भारत एक संविधान सभा होगी, ये ये भी ब्रिटिशर्स का ही एक प्लान था जिसको कैबिनेट मिशन प्लान कहते हैं, जो कि ब्रिटेन से आया था, तीन सदस्यीय था।
हम्म। हम्म।
उन्होंने एक रूपरेखा बनाई।
हम्म।
तो constituent assembly, a body of elected delegates was put in charge of drafting the constitution. And elections to the Constituent Assembly were held in July 1946. First meeting was held in December 1946.
हम्म।
तो हमारी जो संविधान सभा है इसने हमारा संविधान ड्राफ्ट किया, पर इसके ऊपर कई एलिगेशंस लगते हैं कि जो ये संविधान सभा थी ये डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं थी, ये प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित नहीं थी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो उस समय यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज जैसा कोई प्रावधान भी नहीं था।
जी।
भारत इतना विशाल देश है, उस समय परिस्थितियां भी इतनी अनुकूल नहीं थी कि डायरेक्ट चुनाव करवाए जाएं और संविधान सभा का गठन प्रत्यक्ष चुनाव से हो।
हम्म। हम्म।
तो जो फिजिबल रहा उस समय वही व्यवस्था की गई।
हम्म। हम्म।
फिर पाकिस्तान और भारत का विभाजन हुआ।
तो इनिशियली संविधान सभा के टोटल 389 मेंबर्स थे, पर पाकिस्तान का विभाजन होने के बाद कुछ सदस्यों ने स्वेच्छा से पाकिस्तान में जाने का फैसला किया, तो इसकी संख्या रिड्यूस होकर 299 रह गई।
ओके। हम्म हम्म। ओके।
तो जो हमारा संविधान फाइनली बन के तैयार हुआ, 299 मेंबर्स के उसके ऊपर हस्ताक्षर हैं।
हम्म हम्म। ओके।
जी।
हम्म। तो मैम ये तो बात हुई कि किस तरह से हुआ, उसके बारे में संविधान सभा के निर्माण समिति के बारे में और उनके बारे में हम और ज़्यादा आपसे जानना चाहेंगे मैम।
जी जी जी।
जी।
तो भारत जैसे विशाल देश के लिए, जो इतना विभिन्नताओं से भरा हुआ देश है, एक ऐसा संविधान बना जिसने सभी के हितों की बात की, है ना, इतनी डाइवर्सिटीज के हितों की बात की, तो कुछ तो ऐसा पुख्ता रहा होगा, कुछ तो ऐसा स्पेशल रहा होगा कि ये अभी तक कायम है।
हम्म। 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 हम्म।
कई देशों के संविधान ऐसे हुए जो बने और बिखर गए।
हम्म।
तो हमारे संविधान का एक यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है कि ये कंसेंसस बेस्ड है।
हम्म।
जितने भी प्रावधान इसमें सम्मिलित किए गए हैं ये मेजॉरिटी निर्णय के द्वारा नहीं बल्कि सर्वसहमति से लिए गए हैं, सभी लोगों के हितों का ध्यान रखा गया है।
हम्म।
There were many countries who have to actually rewrite their constitution because basic rules were not acceptable to major social groups.
हम्म।
अगर अगर मैं दूसरा रीजन दूं कि भाई क्यों हमें संविधान को एक्सेप्ट करना चाहिए, तो इसके पीछे रीजन ये भी है कि जो हमारी संविधान सभा थी वो बेसिकली किसकी एस्पिरेशन को रिप्रेजेंट कर रही थी, भारत की जनता की, है ना।
जी। हम्म।
तो इसलिए, और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जितने भी प्रावधान ड्राफ्टिंग कमेटी ने इसमें ऐड किए हैं वो कंसेंसस बेस्ड थे, सभी लोग कहीं ना कहीं उससे सहमत थे, एक मिनिमम लेवल ऑफ कोऑर्डिनेशन उसमें पाया जाता था और इसलिए यही रीज़न है कि ये एक्सेप्टेबल है।
हम्म। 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 हम्म।
जी।
तो इसे फिर एक्सेप्ट किया गया। 299 लोगों की जो सदस्य रहे इस पूरी समिति में, जिसके अध्यक्ष रहे हमारे अंबेडकर साहब।
जी।
तो ये पूरा तो हुआ मैम संविधान की बात करने की, तो इसका एक्सेप्टेंस भी हुआ और किस तरह से बनाया गया ये भी आपने बताया। तो आपने एकदम शुरुआत में ये भी बताया था कि संविधान सभा में और इसके जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें थोड़े चेंजेस की भी आपने बात की थी, उसके बारे में भी मैम हम आपसे जानना चाहेंगे।
जी जी। बिल्कुल रेणु, हम उसके बारे में बात करेंगे, पर उससे पहले मैं बताना चाहूँगी कि जो हमारी संविधान सभा थी, संविधान के गठन के वक्त बहुत सारी कमिटीज़ भी थी इसमें ना, और संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, और ऐसी ही कई मेजर समितियां बनाई थी जहां पे ये सारे बड़े नेता लोग जिसके अध्यक्ष थे, जिनके मार्गदर्शन में इनके सारे काम निपटाए गए।
हम्म। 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 हम्म।
पर मेजरली अगर मैं भारतीय संविधान भारतीय संविधान को ना, वो मांग का कटोरा भी बोला जाता है, क्योंकि हम लोगों ने इतने देशों के संविधान को स्टडी करके उनके सारे सकारात्मक तथ्यों को इकट्ठा करके कंपाइल करके कहीं ना कहीं भारतीय संविधान का गठन हुआ।
राइट, राइट। हम्म। हम्म।
पर जी।
क्योंकि कहीं ना कहीं फ्रांस से भी लिया गया, वो ब्रिटेन से भी लिया गया, तो काफ़ी जगह से उसके एग्जैक्टली हम्म
ब्रिटेन से भी लगे, ऑस्ट्रेलिया से, साउथ अफ्रीका से, जर्मनी से, कई सारे प्रावधान जो हमें लगे हमारे भारतीय परिस्थिति के अनुकूल होंगे, हमने उनको एक्सेप्ट किया।
जी हम्म।
लेकिन उसके बाद भी ध्यान देने योग्य बात यह है कि 60% परसेंट of the Indian constitution वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से डिराइव्ड है।
हम्म।
फिर फ्रेंच रिवॉल्यूशन के जैसे आपने बोला liberty, equality and fraternity, parliamentary democracy जो कि हमने यूके से एक्सेप्ट की, बिल ऑफ राइट्स जिसको हम फंडामेंटल राइट्स भी कहते हैं, ये हमने हमने अमेरिका से एक्सेप्ट किया, डीपीएसपी या फिर directive principles of state policy जो कि हमने आयरलैंड से लिए।
hmm hmm राइट हम्म।
तो कहीं ना कहीं हमारे संविधान में कई देशों के सकारात्मक वैल्यूज और सिद्धांत आपको देखने को मिलेंगे।
जी।
जी, और जैसा बोला बताया था मैंने आपको कि संविधान का जो प्रथम पृष्ठ है जिसको हम प्रियम्बल कहते हैं, वो प्रियम्बल तो ऐसे बोलते हैं, it is the key to unlock the constitution.
हम्म। प्रियम्बल
It provides a standard to examine and evaluate any law and action of government to find out whether it is good or bad. It is the soul of Indian constitution कहेंगे तो ये कोई बड़ी बात नहीं होगी।
जी जी मैम।
जी, तो
तो अब हम बात करेंगे guiding values of Indian constitution.
जी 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 जैसा कि मैंने बताया कि प्रियम्बल में जो पहले शब्द हैं we the people of India, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत में सबसे महत्वपूर्ण स्थान किसको दिया गया है, भारतीय जनता को।
हम्म। हम्म।
भाई जनतंत्र है तो जनता को तो प्राथमिकता दी ही जाएगी।
हम्म।
We the people of India, the constitution has been drawn up and enacted by the people through their representatives and not handed down to them via king और एनी आउटसाइड पावर्स। जैसा कि आपको पता ही है कि हमारे यहाँ निर्वाचित सरकार होती है।
हम्म।
साथ ही साथ में प्रियम्बल में एक वैल्यू और है कि भारत एक संप्रभु देश है।
हम्म।
संप्रभु देश क्या होता है? संप्रभु देश ऐसा होता है जो स्वयं का प्रभु होता है, अर्थात वो अब किसी की गुलामी के अंतर्गत नहीं है, उसकी एक स्वतंत्र विदेश नीति है, उसकी एक स्वतंत्र न्यूक्लियर पॉलिसी है और वो केवल मात्र राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखकर बनाई गई है। इसलिए भारत एक संप्रभुता से भरा हुआ देश है।
हम्म।
एक अन्य वैल्यू जो हमारे प्रियम्बल में देखने को मिलती है वो है सोशलिस्ट या फिर समाजवादी।
हम्म।
तो समाजवादी का मतलब मैं समझाना चाहूंगी बच्चों को कि wealth is generated socially and it should be shared equally by society. Government should regulate the ownership of land and industry to reduce socio economic inequalities.
हम्म।
तो आज़ादी के तुरंत बाद हमारे जो प्रथम प्रधानमंत्री थे श्री जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने फैसला लिया कि भारत में हम आर्थिक व्यवस्था कैसे रखेंगे, एक मिक्स्ड इकोनॉमी होगी। मिक्स्ड इकोनॉमी जहाँ पे पूंजीवाद और साम्यवाद के दोनों सकारात्मक पहलू का समावेश होगा और जहाँ पे उत्पादन के साधनों पे सरकार का कंट्रोल होगा। सरकार का कंट्रोल क्यों होगा? क्योंकि सरकार ही जन कल्याण की बात करती है, शायद प्राइवेट तो कभी ना करें।
हम्म। जी।
तो हमारा सोशलिज्म पर ध्यान रहा और फोकस रहा।
अब सेक्युलरिज्म या धर्मनिरपेक्षता, citizens have complete freedom to follow any religion but there is no official religion of the country itself.
हम्म।
तो भारत एक ऐसा धर्मनिरपेक्ष राज्य है जहां सभी धर्मों को बराबर की स्वतंत्रता दी गई है। अच्छा, यहाँ पे स्वेच्छा से कोई अपना धर्म परिवर्तन कर सकता है, पर राज्य की भूमिका नहीं रहेगी यहाँ पे।
हम्म, जी।
और धर्मनिरपेक्षता का हमारा मॉडल ये भी कहता है कि यहाँ पे धर्म और राज्य के मध्य अंतर तो है, पर समय पड़ने पर राज्य हस्तक्षेप कर सकता है, रिफॉर्म्स कर सकता है, धार्मिक सुधार कर सकता है।
हम्म।
और जैसा कि आप जानते हैं, ये तो बहुत ही पॉपुलर वर्ड है, डेमोक्रेटिक या फिर जनतंत्र।
हम्म।
ये एक ऐसी सरकार है जहां स्वयं people they enjoy equal political rights, they elect their rulers every five year, five years and hold them accountable.
हम्म। hmm.
The government is run according to some basic rules. तो जैसा कि पता है, जनता के द्वारा ही सरकार निर्वाचित होती है, जनता के लिए ही कार्य करती है, जनता के द्वारा ही चुनी जाती है। फिर एक और वर्ड, एक बहुत महत्वपूर्ण टर्म जो मेंशन्ड है हमारे प्रियम्बल में, वो है रिपब्लिक।
राइट।
रिपब्लिक अर्थात गणतंत्र।
हम्म।
अब कई बच्चे, हमारे कई छात्र इसमें कंफ्यूज होते हैं, वो democratic and republican form of government में या इन टर्म्स में कंफ्यूज रहते हैं।
गणतंत्र। हम्म। हम्म।
तो बच्चों, you need to understand, a republican form of government is one where the head of the state is an elected person and not a hereditary position.
hmm.
He does.
Hello Kanchan ma'am.
तो यहाँ पे जो भी हेड ऑफ द स्टेट होता है बाकायदा चुनावों के द्वारा निर्वाचित होता है, वो हेरिडिटरी पद नहीं है, ना ही नॉमिनेटेड है, वो चुनावों के द्वारा जीत कर आता है और रूल करता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
फिर justice, liberty, equality and fraternity, ये टर्म्स बड़े भारी भरकम लगते हैं और एक्चुअली इनका महत्व भी बहुत ज़्यादा है।
hmm. हम्म। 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 हम्म।
जस्टिस कहता है कि किसी भी नागरिक को किसी भी जाति के हिसाब से, धर्म के आधार पे, लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाए। और जितनी भी सोशल इनइक्वालिटीज हैं ये सरकार की इंटरवेंशंस के द्वारा रिड्यूस की जानी चाहिए।
हम्म।
Government should work for welfare of all, specially for the disadvantaged groups.
हम्म।
अब अगर बात मैं लिबर्टी की कहूँ या स्वतंत्रता की बात कहूँ तो हमारे देश में नागरिकों को स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार है, परंतु स्वतंत्रता कैसी जो कि जिसके ऊपर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं।
हम्म।
There are no unreasonable restrictions on the citizens in what they think, how they wish to express their thoughts and the way they wish to follow up their thoughts and action. बात अब करते हैं हम इक्वालिटी की।
हम्म।
All are equal in the eyes of law. इसका मतलब कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है।
जी।
अगर कभी कोई अपराध होता है, पहले पहली बात तो सजा तभी दी जाएगी जब अपराध होगा, और अपराधी को भी भारत के इंडियन पेनल कोड के हिसाब से सजा मिलेगी।
हम्म। हम्म।
अब किसी का क्या पद है, किसी का क्या सोशल स्टेटस है, उसके हिसाब से कोई भेदभाव नहीं होगा। यहाँ
मैम यहाँ पर हम आपको बता दें कि we have only four more minutes left for this session ma'am.
okay, fine fine fine. तो मैं एंड अप करते हुए ये बताना चाहूँगी कि भारत के संविधान में छह मौलिक अधिकारों का वर्णन है। Right to equality, right to liberty, right against exploitation, right to religious freedom, cultural and educational entitlements and constitutional redress.
Hmm. Hmm.
और हमारे संविधान का एक लास्ट में वाइंड अप करना चाहूँगी, एक Constitutional Design है जो एक प्रोसीजर ले डाउन करता है।
हम्म। मैम हमारे पास समय है, आप उन्हें थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं। जी।
जी जी जी। तो जो भारतीय संविधान का संस्थानात्मक डिजाइन है वो एक प्रोसीजर ले डाउन करता है कि किस प्रकार से सरकार का चयन होगा, कैसे चुनाव होंगे, कौन सी संस्था है जो चुनाव का आयोजन करेगी, कौन रिजल्ट अनाउंस करेगी।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
आप जानते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है।
राइट। हम्म।
साथ ही साथ में ये भी बताया जाता है who will have how much of power to take which decisions.
हम्म।
एक बार सरकार के निर्वाचन होने के बाद सभी इंपॉर्टेंट निर्णय सरकार के द्वारा ही लिए जाते हैं।
हम्म।
उनको, उनका अपना खुद का मैंडेट होता है, पर सरकार जो भी निर्णय लेगी वो जन कल्याण को ध्यान में रख के लेगी, जनता के वेलफेयर को लिख कर देगी, ये ध्यान में रखकर करेगी, ये उनका मैंडेट है।
जी।
साथ ही साथ में निर्वाचित सरकार बहुत पावरफुल होती है क्योंकि जनता की शक्ति उनके साथ होती है, जनता ने निर्वाचित करके उनको पहुंचाया है वहां पे। लेकिन हमारी जो सत्तारूढ़ सरकार है उसकी शक्तियों के ऊपर भी व्यक्तियों को संविधान ने जो मौलिक अधिकार दिए हैं वो उसके ऊपर एक कंट्रोल एक्सरसाइज करते हैं कि अपनी शक्तियों का प्रयोग आप ऐसे करेंगे कि भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकारों को आप ब्रीच नहीं कर सकते, एब्रोगेट नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
तो
जी, तो ये सब बातें रहीं। और मैम जाते जाते क्या कुछ ऐसे की पॉइंट्स आप हमारे सभी बच्चों के साथ या व्यूवर्स के साथ शेयर करना चाहेंगे बाय द टाइम वो ये चैप्टर पढ़ें, तो क्या चीज़ें हैं जो उनको अपने दिमा-, दिमाग में रखना या ध्यान में रखना मैम?
बिल्कुल, क्लास नाइन्थ के सिलेबस में Constitutional Design चैप्टर बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव है, तो बच्चों को बहुत आवश्यक रूप से पहले तो साउथ अफ्रीका में जो स्ट्रगल चला और किस तरीके से वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्म में आया, उनको वो प्रोसीजर बहुत अच्छी तरह से जानना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अपार्थाइड जैसे टर्म्स बहुत अच्छी तरह से जानना चाहिए।
हम्म।
कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की संरचना क्या थी, किस प्रोसीजर के द्वारा हमारे यहाँ संविधान का गठन किया गया, इस पे ध्यान रखना चाहिए। और साथ ही साथ में हमारे संविधान का जो प्रियम्बल है उसमें जो वैल्यूज एनश्राइंड हैं वो टर्म्स आपको बहुत क्लियर होनी चाहिए। जैसे कि मैंने हर एक टर्म को समझाया, उसके ऊपर विस्तृत चर्चा की, They should be very clear in understanding the meanings of the different terms.
राइट। हम्म। हम्म। जो ना केवल मीनिंग और जितनी भी डेफिनेशंस हैं उनको बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए और जो स्पेसिफिक टर्म्स हैं वो भी उन्हें अच्छे से पता होने चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, डेफिनेटली, डेफिनेटली,
जी, तो मुझे लगता है कि मैम ये जितना इम्पोर्टेंट कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी देश के लिए होता है उतना ही इम्पोर्टेंट है इसको पढ़ना।
absolutely.
और बच्चों ये ना केवल whether you are student of social science और नॉट, आप कहीं किसी भी सब्जेक्ट के स्टूडेंट हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हर व्यक्ति को, हर बच्चे को, हर नागरिक को पता होनी ज़रूरी है। तो आप ज़रूर इसके बारे में और भी पढ़ें और इसके बारे में अपने ज्ञान में इजाफा करें। मैम इस सत्र को हम यहाँ पे समाप्त करना चाहेंगे, लेकिन अशोषिका मैम हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
Thank you so much Renu.
Thank you so very much ma'am कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीके से ये पूरा चैप्टर हमारे सभी व्यूअर्स तक पहुंचाया। Thank you so very much. और हम यहाँ पर अपने सभी देखने वालों से ये कहेंगे कि हम एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद हम अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जो कि वेबिनार है, जिसमें आपको जानकारी दी जाएगी एक आईसीटी टूल पर। तो आप अपना साथ बनाए रखें, आप अपना feedback हम तक पहुंचा सकते हैं हमारे ईमेल एड्रेस पे जो है dth.class9@ciet.nic.in with all your feedback we are we would appreciate your effort. अगर आप हमें अपना feedback पहुंचाएंगे, अगर कोई क्वेरी है तो भी आप हमें पहुंचा सकते हैं। पूरे डिटेल लिखें आप सेशन की और अपनी बातें हम तक ज़रूर पहुंचाएं। और अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दे अनुमति, लेकिन आप बने रहें ई विद्या चैनल्स पर। नमस्कार।